हेलो हाय फ्रेंड्स, मैं दीपक कुमार भारद्वाज आज आपका स्वागत करता हूँ my plant YouTube channel पर। दोस्तों दोस्तों आज की जो मेरी वीडियो है वो है वेज गार्डन के ऊपर। जैसे कि आप फरवरी की चार तारीख है, इस आज मैं जो बात करने वाला हूँ वो मिट्टी के ऊपर है। जैसे कि आपने देखा था मैंने काफ़ी ज़्यादा सब्जियाँ लगाई हुई हैं पिछली वीडियो के अंदर, जो जैसे कि गाजरें लगाई हुई थी मैंने, सारी की सारी जो मिट्टी थी वो यहाँ पे गाजरें निकाल के ढेरी कर दी है। इससे क्या होगा कि जी एक हफ़्ते के लिए ये मिट्टी मैं छोड़ने वाला हूँ यहाँ पे, इसको मैं एक हफ़्ता लगातार हवा लगाऊँगा, अच्छी तरह से फूलता रहूँगा और इसके अंदर कुछ नई मिट्टी ऐड करूँगा। और मैंने बर्मी कंपोस्ट था, मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया था जो निकाला था वो इसके अंदर मिक्स करूँगा। गाय का गोबर है, जो भी है चीज़ें इसके अंदर मिक्स करके और मैं नए जो अपने पुराने जो डिब्बे वगैरह जी देख देख रहे हैं आप, बाल्टियाँ वगैरह इसके अंदर भर दूँगा और नई दुआ सब्जियाँ लगाऊँगा। और इसका जो मिट्टी फोलने का जो कारण है वो बताने वाला हूँ आप। अगर क्या होता है कि हम जब आप देखते हैं हम इसके अंदर पहले जो सब्जियाँ थी सर्दियाँ की, वो क्या होता है कि हम इसके अंदर लगा दे लगाई थी, जो उसकी जड़ें होती हैं इसके अंदर जम जाती हैं, एकदम जाला सा बन जाता है। उससे क्या होता है कि हम अगर डायरेक्ट अगली जो ये गर्मियों वाली सब्जियाँ इसके अंदर लगाएंगे तो क्या होगा कि उसकी जो जड़ें हैं अंदर तक नहीं जाएंगी और ना ही नीचे तक खाद मिक्स होगा। और जो क्योंकि जड़ें इसलिए नहीं जाएंगी क्योंकि पहले से जो पुरानी जड़ें हैं वो नीचे का जाला सा बना रखेगा, और खाद इसलिए मिक्स नहीं होगी क्योंकि हमने मिट्टी नहीं निकाली है और हमारे पौधे की ग्रोथ बिल्कुल ही नहीं होगी। इस तरह से आप ये प्रोसेस करें। और अगर नई मिट्टी ऐड करना चाहते हैं, अलग से एक गमले में ना डालें, पूरी मिट्टी के अंदर ही जो मिट्टी अगर आप डालना चाहते हैं तो पूरी मिट्टी में ही मिक्स कर देना है मिट्टी। क्या होगा, और ज़्यादा इसके अंदर जान डल जाएगी। और मैं जो प्रोसेस है अगला वेज का जो उसका भी मैंने प्रोसेस जारी कर दिया है कि मैंने काफ़ी ज़्यादा सीडलिंग कर दी है, आप देख सकते हैं इस वीडियो के अंदर ये कुछ जर्मिनेशन भी होना स्टार्ट हो चुका है। इस सीडलिंग के ऊपर भी मैं अलग से एक वीडियो बना रहा हूँ जो कि मैं आपको जल्द ही दिखाऊंगा। दोस्तों इस ये मैंने के लिए मिट्टी के अंदर सीडलिंग नहीं की है, मैंने एक ख़ास नए तरीके की जो तरीके से सीडलिंग की है इसके अंदर। अगर हम ये मेरा तरीका सक्सेसफुल हो जाता है तो मुझे लगता है कि मुझे कोको फीड यूज़लाइट करने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और कई क्या होता है कि कोको फीड बहुत ज़्यादा यूज़लाइट करते हैं तो कईयों के पास अरेंज नहीं होती है, तो उसका कारण है ये मैंने अलग से सीडलिंग करने का। जिनके पास कोको फीड नहीं होगी वो इस तरह से सीडलिंग कर सकते हैं। यहाँ और भी मेरे पास दो तरह की जो मिर्चें हैं मैं जो लगाने वाला हूँ गर्मियों के अंदर, जैसे कि एक शिमला मिर्च लगा रखी है मेरे पास, वो भी पड़ी है, और एक लंबी मिर्च होती है वो लगा सीडलिंग कर रखी है मैंने। दोस्तों इस तरह की जो वीडियो मैं अपलोड करने वाला हूँ आपके लिए, और काफ़ी ज़्यादा नॉलेज की चीज़ें जो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबा दबा लें ताकि क्या है, जो भी नई वीडियो मैं अपलोड करता हूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है, लाइक करें और जानकारी लेने के लिए कमेंट भी कर सकते हैं। अगर कोई कमियां हैं कमेंट करके ज़रूर बताएं, मैंने ये कमी छोड़ दी है इसके अंदर। तो दोस्तों नमस्कार।